नमस्ते, welcome to my channel आओ अंग्रेजी सीखें, LetsLearnEnglish। रोजाना बोले जाने वाले वाक्य sentences used in daily life में आज मैं कुछ और नए सेंटेंसेस लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यह देखकर हैरान हूँ। I am surprised to see this. हैरान मतलब surprise. I am surprised to see this. कल बहुत बारिश हुई। It rained heavily yesterday. कल मतलब हो चुकी है तो कल मतलब यस्टरडे हो गया। बारिश रेन और बहुत ज़्यादा हुई है इसलिए heavily. It rained heavily yesterday. आज बहुत गर्मी है। It is very hot today. आज मतलब टुडे, गर्मी मतलब hot. It is very hot today. वह कभी झूठ नहीं बोलती। She never tells a lie. झूठ मतलब लाई, कभी नहीं मतलब नेवर, और बोलती है मतलब टेल्स। हाँ, she never tells a lie. वह हमेशा सच बोलता है। He always speaks the truth. हमेशा मतलब ऑलवेज, सच मतलब ट्रुथ, बोलता है मतलब speaks. He always speaks the truth. अब टेल और स्पीक में क्या फ़र्क है? टेल इससे होता है कि हम कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं या कुछ बताते हैं तब हम टेल का इस्तेमाल करते हैं, और स्पीक मतलब कि जब हम किसी से बात करते हैं तब हम स्पीक का इस्तेमाल करते हैं। हम्म? तो जब भी वो बात करता है वो सच ही बोलता है, और ये जो है जब भी आपको कुछ बताती है तो वो झूठ बताती है। हम्म, इसलिए she never tells a lie. हाँ, झूठ नहीं बोलती है। हाँ, कभी भी आपको कुछ चीज़ बताती है तो झूठ नहीं बोलती है। और he always speaks the truth कि वो जब भी बात करता है तो हमेशा वो सच बोलता है। तो इसलिए हमने टेल और स्पीक अलग अलग जगह पे ऐसे इस्तेमाल किए हैं। बच्चे बाहर खेलना पसंद करते हैं। Children love to play outside. बच्चे मतलब चिल्ड्रन, पसंद मतलब लव, खेलना मतलब प्ले, बाहर मतलब outside. Children love to play outside. वे हर हफ्ते रात के खाने के लिए बाहर जाते हैं। They go out for dinner every week. हफ्ता मतलब वीक, रात का खाना मतलब डिनर, बाहर मतलब आउट, दे वे मतलब they. They go out for dinner every week. मुझे गलत मत समझो। Don't misunderstand me. गलत समझना मतलब मिसअंडरस्टैंड, गलत सम, मत समझो मतलब नॉट टू अंडरस्टैंड ना मिसअंडरस्टैंड। हाँ, अगर हमने कोई कुछ बात कही है किसी से और कोई हमारी उस बात को गलत समझता है तो हम बोलते हैं डोंट मिसअंडरस्टैंड मी। मेरा यह मतलब नहीं है। I don't mean this. मतलब मतलब mean, I don't mean this. हाँ, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए और घर बैठे इंग्लिश सीखिए। Thank you.